हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजना मुजफ्फरपुर बिहार से आपका स्वागत करती हूँ और मैं बोल रही हूँ ANJANA'S LIFESTYLE से। मेरा Garden बहुत ही अस्त व्यस्त था तो थोड़ा सा उसको सुधारने की कोशिश की हूँ, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। आप इसको देख रहे हैं, इसको कहते हैं चाली। वो प्लास्टर हुआ तो उसी में एक चाली टूट गया, तो मैं इसको दीवार के सहारे खड़ा कर दी हूँ। इस पर एक घिया का बेल चढ़ जाएगा। देखिए इतने छोटे से बेल में भी घिया निकला हुआ है। ये मेरा हरी मिर्च है, इसको मैं ऑनलाइन मंगाई थी। इसको यूपी मिर्च कह के दिया, ये लंबे वाले मिर्च है। इसमें बहुत सारे मिर्च भी निकले हुए हैं। इधर भी एक है, इसका ग्रोथ थोड़ा सा रुक गया है, इसमें पानी रुक जा रहा था तो मैं इसको आज, ये छोटा सा है। ये मेरा बैगन है, इसको मैं ट्रांसप्लांट की हूँ तो अब इसमें बहुत सारे फूल निकल रहे हैं। वो बाल्टी में लगा हुआ था तो इसके, इसका रूट उसमें बाउंड हो गया था, तो उसे मैं बड़े ग्रो बैग में इसको ट्रांसप्लांट की हूँ। तो अब इसमें बहुत सारे फूल निकल रहा है। इधर मैं कुछ पॉट्स में मिर्ची लगा दी हूँ और डार्क ब्राउन वाले मिर्ची, सॉरी डार्क पर्पल, तो मैं इस सारे में मिर्च लगा दी हूँ, क्योंकि मिर्च हमें ज़्यादा यूज होता है तो हम छः सात पॉट्स में मिर्च लगा दी हूँ। ये लेमन ग्रास है, लेमन ग्रास को मैं पिछले सीजन में कट कर दी थी, तो अब इसका नया ग्रास निकला है इसमें। फ्रेंड्स, मैं इसमें पोए का बीज डाली थी तो बहुत सारे इसमें पोए निकल गए हैं और कुछ अंकुरन भी अभी दे रहे हैं। ये मैं वही जो बीज छः बीज डाली थी वही इसमें से मात्र दो बीन्स निकले हैं। यही है वो काले वाले मिर्च, बहुत तीखा ये मिर्च होता है। तो मेरे पास अभी यही एक मिर्च का पौधा बच गया, तो मैं उसे बीज डाल के मैं बना ली उसको। बहुत सारे पौधे हो गए अब। इधर मैं एक कुंदरू लगाई हूँ।
मैं बहुत सारा बीज डाल दी थी तो इसके बारे में पता ही नहीं है ये क्या है, ये तरबूज है, लेकिन अभी छोटा सा है, पता नहीं फलेगा या नहीं। मैं पहली बार तरबूज का बीज लगाई हूँ। ये मेरा बारहमासी सहजन, ये स्नेक प्लांट मेरे पास दो है, यहाँ ये छुई मुई का प्लांट्स है। मैं इधर तीन पॉट्स में अदरक लगाए हुई हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप अदरक लगाए होंगे तो अदरक थोड़ा सा लेट निकलता है। और मैं कुछ इधर कुछ पॉट्स बनाए हुई हूँ, उसमें मैं ग्वारफली के बीज डाली हूँ, अभी तक तो निकला नहीं है। ये भिंडी मैं एक बार में पांच पॉट्स में भिंडी डाली थी तो किसी का निकल गया था, क्योंकि मैं जनवरी में ही डाल दी थी, लास्ट जनवरी में, तो टेम्परेचर थोड़ा सा कम था तो किसी में निकल गया, किसी में नहीं निकला, तो मैं फिर दोबारा बीज डाली हूँ। कुछ पौधे बड़े हो गए हैं, कुछ छोटे छोटे से हैं। ये मैं अठारह इंच का मेरा एक ग्रो बैग है, उसमें तीन डाली थी, किसी में दो निकले, किसी में तीन निकले। अठारह इंच के पॉट्स में चार भी आप डाल सकती हैं बीज। ये मेरा ये वही बैगन का पौधा है जिसमें मकड़ी बहुत लग गया था। तो फ्रेंड्स, इसमें बहुत मेहनत करना पड़ा है, तो अब इसमें फूल निकल रहा है। ये लंबे वाले पर्पल वाले बैगन है, देखिए इसमें भूला लगा हुआ है। फ्रेंड्स, हम जब गार्डनिंग करते हैं तो गार्डन को हमको पौधे को बच्चों की तरह देखभाल करनी पड़ती है। देखिए अभी देखते देखते एक भूला भी निकल गया इसमें, तो मैं इसको तोड़ के हटा दूंगी। देखिए इसमें भी एक और है, छोटे से हैं। कुछ इस तरह मैं आगे से टमाटर रखती हूँ। टमाटर का सीज़न तो अब नहीं है, यहाँ टेम्परेचर बढ़ गया है तो अब मैं हटा दूँगी, लेकिन वही जो पक लगे हुए हैं टमाटर वो लाल हो जाए, थोड़े से लाल अच्छा है। मैं इसमें फिर उसके बाद भिंडी डाल दूँगी, तो जब ये भिंडी बढ़ेगा तो फिर मेरा पीछे से भिंडी हो जाएगा, क्योंकि कुछ दिनों के अंतराल में डालना ज़रूरी होता है, नहीं तो आपका एक ही बार सारा बढ़ेगा और एक ही बार सारा ख़त्म हो जाएगा। वैसे हमको कुछ ख़त्म होता है तो कुछ पीछे लगाए रहते हैं तो हमें बराबर सब्जी मिलते रहता है।
देखिए यहाँ घिया, ये चौबीस इंच के ग्रो बैग में घिया लगा हुआ है और इसमें भी घिया निकल गया। अब घिया निकलना शुरू हो गया। फ्रेंड्स, आप ध्यान दीजिएगा, मेरे गार्डन में कुछ फल दे रहे हैं घिया में, तो कुछ छोटे हैं, कुछ ट्रांसप्लांट किए हैं, कुछ बीज डाले हैं। तो ऐसे ही करके हम हमेशा डालते रहते हैं। आप भी अगर गार्डनिंग करती हूँ तो ऐसे ही कीजिए, क्योंकि हम ग्रो बैग में करते हैं। मेरे पास मिट्टी प्लांट्स के पास कम मिलता है, उतना में न्यूट्रिएंट्स लेना है तो वो उसका ग्रोथ रुक जाता है। तो फिर जो बाद में मैं डालती हूँ वो बड़ा हो जाता है, तो कुछ फल देते रहता है, तो मैं आगे वाले को हटा देती हूँ। ये मेरा कुंदरू में देखिए फल भी दे रहा है, फूल भी दे रहा है बहुत सारे, कुछ छोटे छोटे भी निकले हुए हैं। गार्डन में तो एक कुंदरू होना चाहिए, बराबर आपको कुंदरू मिलते रहेगा। ये मैं मेरा क्यारी टाइप ली हूँ, जिसमें दो लौकी लगाए हुई हूँ। देखिए ये मेरा अपने आप टमाटर निकल गया है और इसमें फ्रूटिंग भी हो रहा है। एक साइड था तो मैं हटाई नहीं थी, तो हो सकता है ये थोड़ा लेट भी हमको टमाटर देते रहे। ये साग मैं इसमें लाल साग का बीज गिराई तो लाल तो कम दिखाई दे रहा है, हरा ही साग दिखाई दे रहा है। ये खीरा है, ये इसमें भी खीरा लगा हुआ था। देखिए इसमें नेमोटेड, यहाँ मैं हटा दी हूँ, इसको नेमोटेड पकड़ लिया। नेमोटेड जब प्लांट्स में पकड़ लेता है तो उसका ग्रोथ रोक देता है, तो मैं इसको हटा दी और इसकी मिट्टी को फिर से रिचार्ज कुछ दिनों के लिए हमको छोड़ देना होगा। इधर अरबी, अरबी अब के पत्ते अब थोड़े से बड़े बड़े हो रहे हैं और कुछ अरबी मेरा देखिए निकल भी रहा है। फ्रेंड्स, आप अपने गार्डन में भी अरबी ज़रूर लगाइएगा, क्योंकि अरबी का पत्ता मार्केट में नहीं मिलता है। ये मेरा लौकी, इसमें फूल निकल रहा है, देखिए। यही है मेरा छोटा सा गार्डन, इसमें भी घिया निकला हुआ है। ये अठारह इंच के पॉट्स में मैं मात्र एक घिया का प्लांट लगाई। इधर भी घिया निकला हुआ है।
देखिए यहाँ मैं कुछ रिपोर्टिंग की हूँ जो थोड़े से मुरझाए हुए हैं। जब रिपोर्टिंग करते हैं तो तीन चार दिन प्लांट्स थोड़ा सा मुरझाया रहता है, वो धीरे धीरे सही होता है। ये मेरा अपने आप उगा हुआ टमाटर था, इसको मैं लगाई नहीं थी। और आप भी फ्रेंड्स देखें जो कितना इसमें फल दिया, बहुत फल दिया और इसका साइज भी बहुत अच्छा। ये करेला है, इसको भी मैं रिपोर्टिंग की हूँ तो मुरझाया हुआ है। इधर मैं धनिया सीड के लिए जो रखे हुई थी इसको उखाड़ के रख दी, क्योंकि हमें अगले सीजन के लिए फिर बीज चाहिए, तो मैं रख ली उसको। कुछ इस तरह का गार्डन का लुक मेरा हो गया है। इधर मैं बांस लगा दी हूँ, जो इस पर कुछ दो में मैं बेल वाली सब्जी लगाए हुई हूँ, तो इस पर चढ़ाने में सुविधा होगी। ये जुगाड़ू गार्डनिंग है। गार्डन तो जुगाड़ से ही होता है, क्योंकि जो बेल वाली है उसको चढ़ाने के लिए सपोर्ट तो देना ही पड़ता है। इसमें छोटे-छोटे से भिंडी लगे हुए हैं। कुछ इस तरह का गार्डन है। फ्रेंड्स, मेरा गार्डन कैसा लगा आप कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। मेरा मनोबल बढ़ाइए। कमेंट्स आते रहता है तो थोड़े से एनर्जी मिलते हैं। इधर मैं ये मचान बनवाए हुई हूँ, जिस पर सारे बेल वाली सब्जी, ज़्यादातर बेल वाली सब्जी मैं इधर लगाए हुई हूँ, क्योंकि यहाँ मचान पर चढ़ने में, चढ़ाने में इसको सुविधा हो। यही है मेरा छोटा सा गार्डन। फ्रेंड्स, अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.